नमस्कार, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला लग्न के जातक जातिकाओं की। मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। हम सभी लोग अपने आप को बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, हमारी क्या अच्छाइयां हैं, क्या बुराइयां हैं, ये सब हम जानते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हम बहुत कुछ नहीं जानते हैं जो हमें दूसरों से सुनने को मिलता है कि तुम्हारे अंदर ये अच्छाई है, तुम्हारे अंदर ये बुराई है। ऐसे ही अगर आप अपने बारे में वो जानना चाहते हैं जो शायद आपको नहीं पता है, तो इस वीडियो को देखिएगा। ये आपकी राशि के कुछ ऐसे राज खोलेगी जिसको जानना भी जरूरी है, और कुछ चीज़ें जानकर आपको बहुत अच्छा लगेगा और कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो अच्छी नहीं होंगी, जिनको सुधारने के लिए आपको कोशिश करनी होगी। तो अगर आप तुला लग्न के हैं, tula rashi के हैं, तो भी इस वीडियो को देख सकते हैं। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, तराजू, तुला यानी कि तराजू, न्याय करना इनका एक कहते हैं ना, इनके मन में हमेशा जो भी चीज़ रहती है वो न्याय के प्रति रहती है। संतुलन, एक तराजू में अगर एक किलो का बाट रखा है और एक किलो का सामान रखा है, अगर बिल्कुल बराबर होगा तभी वो एक किलो होगा, यानी बैलेंस इनकी ज़िंदगी में बहुत होता है। तो तराजू की तरीके से ये अपने जीवन में हर एक चीज़ को बैलेंस करना चाहते हैं या चाहती हैं। तुला लग्न चित्रा के दो चरण, स्वाति के चार चरण और विशाखा के तीन चरण से मिलकर बना है। यह एक चर राशि है जिसके कारण तुला जातक सैर सपाटे के शौकीन होते हैं, घूमना फिरना, मौज मस्ती। तुला का स्वामी शुक्र होता है। तुला और वृषभ के एक ही स्वामी होने के कारण इनमें आपसी तालमेल बहुत अच्छा होता है, क्योंकि वृषभ का भी स्वामी शुक्र है और तुला का भी स्वामी शुक्र है। काल पुरुष की कुंडली में तुला सप्तम भाव में आती है और यह भाव मित्रता का है, पार्टनरशिप का है, वैवाहिक जीवन के सुखों का है, आपके बिजनेस का है, व्यापार का है और बॉस के साथ अच्छे तालमेल का है। बॉस यानी अपने से बड़े। यह वायु तत्व की राशि है और स्वभावतः क्रूर राशि होती है। इसका प्रतिनिधित्व पश्चिम दिशा की ओर से होता है। तुला का उदय सिर से होता है, इसलिए इसे शीर्षोदय कहते हैं। तुला वाला व्यक्ति नपी तुली बात करता है, यानी तोल मोल कर बोलता है। उसे डींगे मारना, गप मारना पसंद नहीं होता, फालतू की बात करना पसंद नहीं होता। इस लग्न का जातक शब्दों को, शब्दों के प्राण को समझने वाला होता है, यानी शब्दों की गहराई, शब्दों की वैल्यू को समझता है। वो अपने शब्दों को भी बेकार नहीं करता या करती है। इस लग्न वाले जो भी लोग होते हैं वो संगीत, भाषण या कोई भी चीज़ हो जिसको सुनना है या समझना है, उसे गंभीरता से सुनते और समझते हैं, ऐसे हवा में बातें नहीं करते।
आपकी राशि का चिन्ह तराजू है। तराजू का अर्थ है संतुलन। इनके अंदर न्याय करने की प्रवृत्ति होती है, यानी सही करना, ये गलत नहीं करते किसी के साथ। तुला लग्न में शनि उच्च का होता है और सूर्य नीच का होता है, तो इस लग्न वालों के लिए शनि अति शुभ फल देने वाला होता है, परम योग कारक ग्रह है। इस लग्न का नियंत्रण कमर और गुर्दे के आसपास होता है। इस लग्न में जन्मे जातक या जातिका, महिला या पुरुष आदर्शवादी होते हैं। यदि आपकी जन्म कुंडली में शनि बहुत अच्छा है तो इस लग्न का जातक बहुत ही समझदार होगा, बहुत ही तरक्की करेगा। तुला लग्न वाले लोग अपने अपनी अपनी मन की बात जो है उनको बड़ी अच्छी तरीके से पेश करते हैं, यानी उनकी बातों में दम होता है, ऐसी हल्की फुल्की बात नहीं करते हैं। हाँ, निराशा, परेशानी, टेंशन इनकी ज़िंदगी में बहुत कम होती है। ऐसे जातक या जातकी में जातकों की जो प्रकृति है ये उदार होती है, थोड़े दयालु किस्म के होते हैं और जो भी इस लग्न के जातक या जातिका है उनको वो धन खर्च करने के मामले में थोड़े से खर्चीले होते हैं। हमेशा धन खर्च करने के मामले में इनका संतुलन बिगड़ा होता है, तो यहाँ पर इन्हें सावधान रहना होगा। तुला लग्न के जातक मिलनसार, हंसमुख और दिल से अच्छे इंसान होते हैं। इनका जनसंपर्क बहुत अच्छा है, लोगों से मिलना जुलना बहुत अच्छा है, हर तरह के लोगों से मित्रता होती है, इनकी बुद्धि बहुत अच्छी होती है, धैर्यवान लोग होते हैं, इनमें आलस्य भी होता है, कर्मठ भी होते हैं, मित्र मंडली भी इनकी ठीक ठाक होती है। ठीक ठाक मित्र मंडली होने की वजह से इनका सहयोग इनको दोस्तों की तरफ से मिलता है और अपने सेवकों को, यानी जो इनके नीचे काम करते हैं, जो इनके साथ होते हैं, ये उनसे खुश रहते हैं, उन्हें खुश रखते हैं। मौका पड़ने पर अपने दोस्त यार या अपने नीचे काम करने वालों के लिए मदद करते हैं, या कह सकते हैं अपने परिवार में ही कोई छोटा है, कोई बराबर का है या हम उम्र है तो उसकी मदद करेंगे और अपने जो आदर्श हैं, अपने जो डिसिप्लिन्स हैं, उनसे भटकते नहीं हैं। तुला लग्न का जातक या जातिका अपने को दूसरों से थोड़ा सा अलग दिखाने का प्रयास करने में लगा रहता है। दूसरों से प्रेम करना इनका एक विशेष गुण है। पुरानी परंपरा से हटकर ये नई चीज़ों में जाना बहुत पसंद करते हैं, यानी पुराने ज़माना छोड़िए, नए ज़माने की तरफ चलिए, चाहे वो किसी भी क्षेत्र में क्यों ना हो, चाहे काम हो, शिक्षा हो, प्रेम हो या अन्य क्षेत्र हो। लग्नेश शुक्र यदि इनकी कुंडली में बलवान हो तो ये आकर्षक भी होते हैं। पूर्तियां प्रेम में, कहते हैं ना, प्रेम रस में डूबे होते हैं। शोरगुल कम पसंद होता है। ऐसे जातकों की पत्नी यदि उम्र में बड़ी हो तो तुला जातक अति भाग्यशाली होता है। यानी कि अगर आप तुला के पुरुष हैं और आपकी पत्नी आपसे उम्र में बड़ी है तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। समाज में पूज्य लोग आपके अच्छे मित्र होते हैं।
जज, वकील, संगीतकार, बड़े बड़े डीएम ऑफिसर, आईएएस, पीसीएस या सरकारी अधिकारी, राजनीति से जुड़े लोग, धर्म से जुड़े लोग आपके दोस्त यार होते हैं, इनके साथ आपका उठना बैठना होता है, या आपके अंदर ऐसे सारे गुण पाए जाते हैं जिनसे आप इन लोगों को इम्प्रेस कर लेते हैं। राजनीति या धार्मिक प्रतिष्ठान के आप मुखिया हो सकते हैं, काफी मान सम्मान मिलता है, धर्म में भी काफी ऊंचे जाते हैं और राजनीति में भी काफी ऊपर जाते हैं, जिसमें आपको सम्मान भी मिलता है, अधिकार भी मिलता है। दूसरों को दूसरों को बिना बोले ही, मतलब अपने इशारों से, अपनी अदाओं से, अपनी आंखों की मूवमेंट से ही आप लोगों को प्रभावित कर लेते हैं, यानी आपके अंदर लोगों को प्रभावित करने की एक क्षमता होती है। दूसरों की मदद में भी इन्हें बड़ा मजा आता है। कोई गरीब है, कोई किसी को जरूरत है तो आप दूसरे की मदद भी करते हैं। तुला लग्न वाले जातकों को कर्ज लेना अच्छा नहीं लगता है और वह कर्ज लेता भी है तो जब तक सर से कर्ज नहीं उतर जाता, अब कर्ज हो कोई एहसान हो, तब तक उसके बारे में सोचता रहता है और कठिन से कठिन मेहनत करके भी वो उस कर्ज को उतार के अपने को फ्री कर लेता है, कर लेती है। कार्य को सरलता से करने में माहिर होते हैं, बहुत धैर्यता से सोचते हैं और सही रास्ता निकालकर एक काम को करते हैं। इस लग्न वाले जातक का शुभ रत्न हीरा होता है और इनमें आत्मबल होता है। शरीर की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है हीरा पहनने से। तुला लग्न के जातक जातिकाओं का शरीर कफ प्रधान होता है। मौसम बदलते ही ठंड, गर्म, खट्टा, मीठा या कुछ भी इस तरह की एलर्जी इन्हें प्रभावित करती है। सीना चौड़ा होता है। तुला लग्न वालों में गर्दन से लेकर सिर तक कहीं भी कोई तिल अवश्य होता है, आप कभी देखिएगा, ध्यान दीजिएगा आप। तुला लग्न वालों के लिए मंगल शुभ फल ही देता है। द्वितीय और सप्तम का स्वामी होने के कारण मार्केश भी होता है। तुला वालों के लिए मंगलवार का व्रत रखना, हनुमान जी की उपासना करना, बंदरों को की सेवा करना आपके लिए बहुत अच्छा है। मंगलवार को बंदरों को गुड़ और चना खिलाने से धन की प्राप्ति होती है, भाग्योदय होता है, हनुमान जी प्रसन्न रहते हैं और मंगल शांत रहता है। आप हीरा रत्न अपनी जन्म कुंडली को दिखाकर पहने तो ज्यादा बेहतर रहेगा। और जो भी और अच्छे उपाय अपने बारे में जानना चाहते हैं, आप तुला लग्न के जातक या जातिका हैं तो अपनी जन्म कुंडली की जांच जरूर कराएं। ये तो अभी एक ट्रेलर है, अभी तो आपको अपने बारे में बहुत कुछ जानना है। जब आप अपने बारे में सब कुछ जान जाएंगे, अच्छा और बुरा दोनों, तो फिर आप सही उपाय करके बुराई को हटाएंगे और अच्छे को जानेंगे। अगर आप भी अपनी जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं, दिखवाना चाहते हैं, तो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार। ज्योतिष वो परम ज्ञान है जिसके माध्यम से आप अपने आज और कल को जान सकते हैं। ज्योतिष को लिखने वाले, बनाने वाले ईश्वर हैं और ईश्वर कभी भी गलती नहीं करते हैं, ये आपको भी पता है। तो अगर आपके जीवन में कुछ गलत हो रहा है, आपके जीवन में कुछ भी सही नहीं है, आप किसी भी परेशानी से परेशान हैं, वो परेशानी छोटी सी हो सकती है, वो बड़ी सी हो सकती है, तो उस समस्या का हल आपकी इस जन्म कुंडली में लिखा है।
कि इस परेशानी से कैसे आपको मुक्ति मिलेगी। तो आप भी अगर अपनी किसी भी परेशानी से मुक्ति पाना चाहते हैं, चाहे आप महिला हैं चाहे आप पुरुष हैं, तो ये जन्म कुंडली आपकी मदद कर सकती है 110%। तो इस जन्म कुंडली को मंगवाइए, ऑर्डर करिए और अपनी समस्या का समाधान इस जन्म कुंडली के पन्नों में पाइए, चाहे वो समस्या कोई सी भी क्यों नहीं हो। तो मैं astrologer sachin आपसे वादा करता हूं, आपकी समस्याओं का हल इस जन्म पत्री में छुपा हुआ है। पढ़िए और जानिए कि आपको आपकी परेशानियों से मुक्ति कब और कैसे मिलेगी। अभी ऑर्डर करें। नमस्कार।